को जो दर्द, जो तकलीफ हमने झेली है, खासकर महिलाओं के लिए, हर एक उस महिला के साथ में हम खड़े हैं जो अपने आप को लाचार, अपने आप को बेबस समझती है। bjp IT cell ने उस चीज़ को साबित करने की कोशिश की थी कि हम चले हुए कारतूस हैं, हम ख़त्म हो गए हैं, हम पॉलिटिक्स कर रहे हैं। उन्होंने बोला मैं नेशनल नहीं खेलना चाहती, मैंने नेशनल चैंपियनशिप खेला। मैं चाहती हूँ कि जो हमने फेस किया एज ए खिलाड़ी होने के नाते, उन सब खिलाड़ियों को वो चीज़ ना फेस करनी पड़े। हम उनकी लड़ाई में साथ हैं, शायद उनको आज हिम्मत मिले।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. तो नरेंद्र मोदी के खिलाफ असली अखाड़ा सज चुका है। कहने को चुनाव हरियाणा का है, लेकिन असल में यह नरेंद्र मोदी की जिद, महिला स्वाभिमान के मुद्दे पर मंचलों, बलात्कारियों, हत्यारों के पक्ष में उनकी राजनीति को लेकर एक जनमत सर्वेक्षण साबित होने जा रहा है। vineshphogat ने congress का पट्टा पहनते ही ऐलान कर दिया है कि अब बहुत हुआ और नहीं, यह लड़ाई आर पार की होने जा रही है।
बजरंग के ऊपर डोप का बैन लगा दिया चार साल का, सिर्फ किसी लिए कि सिर्फ उन्होंने आवाज़ उठाई थी हमारे साथ बैठ के। ज़िंदगी की जंग भी हम जीतेंगे। खेल में जैसे हमने कभी हार नहीं मानी है, तो हम इस नए प्लेटफॉर्म पे जो हम आ रहे हैं, देश की सेवा का भाव और सिर्फ बोलने तक सीमित नहीं रहेगा ये। हम दिल से हमने खेल किया है और दिल से हम ये काम करेंगे, जी जान से मेहनत करेंगे। और मैं अपनी बहनों को बताना चाहती हूँ कि आपकी बहन आपके साथ में है, किसी भी मुसीबत में, किसी भी पल, किसी भी क्षण आप ऐसे मत समझना कोई भी आपके साथ में नहीं है। जब कोई नहीं खड़ा होगा तो मैं आपके साथ में ज़रूर खड़ी रहूँगी।
इसके साथ ही तय हो गया है कि vineshphogat विधानसभा का चुनाव लड़ेंगी। कहा तो यह भी जा रहा है कि अगर congress सत्ता में आई तो चुनाव जीतने की सूरत में vineshphogat को डिप्टी सीएम बनाया जा सकता है। मंत्री पद तो पक्का है ही। देखिए, जींद जिले की जुलाना सीट से विनेश का टिकट तय माना जा रहा है, लेकिन दादरी सीट से भाजपा ने उनकी चचेरी बहन बबीता फोगाट को टिकट नहीं दिया है। ऐसे में दादरी सीट का विकल्प भी विनेश के सामने खुला हुआ है। congress सूत्रों का कहना है कि विनेश 11 सितंबर को नामांकन कर सकती हैं।
बुरे टाइम में पता लगता है कि अपना कौन है। जब हम रोड पे घसीटे जा रहे थे तो छोड़ के bjp को देश में जितनी भी पार्टियां हैं वो हमारे साथ में थी, हमारे दर्द को समझ पा रही थी, हमारे आंसुओं को समझ पा रही थी।
अब देखिए, bjp फंस गई है, क्योंकि विनेश पर हमला बोलने का मतलब होगा सेल्फ गोल, इसीलिए वो बच बचा कर चल रही है। राज्य के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने सिर्फ इतना कहा कि दोनों congress की राजनीति का शिकार हुए, हमने विनेश को सम्मान दिया, हमारी बेटी हमारी शान है। वहीं भाजपा के पूर्व मंत्री अनिल विज ने कहा कि vineshphogat देश की बेटी से congress की बेटी बनना चाहती है। मतलब भाजपा रविंद्र जडेजा को सदस्यता का टिकट काट दे तो ठीक, बबीता फोगाट को चुनाव लड़ा दे तो ठीक, ओलंपिक पदक विजेता योगेश्वर दत्त को दंगल में उतार दे चुनाव के तो ठीक, संदीप सिंह को लड़ा दे तो ठीक, लेकिन अगर vineshphogat चुनाव लड़ने का फैसला कर लें तो कहती है कि वो राजनीति की शिकार हो गई, वो देश की बेटी से congress की बेटी हो गई। अगर bajrangpunia चुनाव लड़ने का फैसला कर ले तो कहती है कि वो राजनीति के शिकार हो गए।
जो आज bjp की IT cell बोल रही है कि इनका मकसद तो सिर्फ राजनीति करना था, हमने तो उनको लेटर भेजा था, वो जब भी नहीं आए। हमने तो bjp के जो सांसद थी, जितनी भी महिला सांसद थी, उनके घर पे लेटर दिया था, वो फिर भी उन बच्चियों के साथ नहीं खड़े हो पाए। congress पार्टी तो बिना, आ, कुछ हमने इनको बताया, ये वहाँ पे हमारे साथ खड़े हुए। आज हम इस पे, आ, congress पार्टी में आए हैं। मैं धन्यवाद देता हूँ सभी का। हम अपनी पूरी मेहनत, जितनी हमने कुश्ती में मेहनत की है, जितनी हमें किसान आंदोलन में मेहनत करी है, जितना अग्निपथ योजना के टाइम पे मेहनत करी है और बेटियों के आंदोलन में मेहनत करी है, ऐसे ही मेहनत करेंगे और congress पार्टी को भी मजबूत करेंगे और देश को भी मजबूत करेंगे।
bjp के चेहरे का रंग इसलिए भी उड़ा हुआ है कि bajrangpunia और vineshphogat को congress स्टार प्रचारक बनाने जा रही है। दोनों पूरे hariyana में प्रचार करेंगे। बजरंग को भिवानी, bahadurgarh और सोनीपत की राई सीट का विकल्प दिया गया। दोनों जिस किसी भी सीट पर अंगुली रखेंगे, केंद्रीय चुनाव समिति की मीटिंग में उस पर मुहर लगाई जाएगी। अब देखिए कि राजनीति में उतरते ही bajrangpunia ने अखाड़े के दाव आजमाने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि कुछ लोग ओलंपिक में विनेश के बाहर होने से जश्न मना रहे थे।
जिस दिन विनेश फाइनल में गई उस दिन पूरा देश जोश, जोश में था, पूरा जश्न हुआ। लेकिन अगले दिन जो घटना हुई पूरा देश दुखी था। लेकिन कुछ IT cell थी जो पूरा देश में जश्न मना रही थी। तो ये देश के लिए बड़े दुख की बात है और पूरे देश को सोचना चाहिए कि आप किन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। और जो विनेश ने बोला कि हम हर जो महिला, जो बेटियां, देश की बेटियां हैं, जिनके साथ अत्याचार होता है, हम उनकी आवाज़ हमेशा उठाते रहेंगे।
सवाल उठा कि आखिर वो कौन लोग थे जो ओलंपिक में vineshphogat के खेल से बाहर होने पर जश्न में डूबे हुए थे। इसके पीछे वजह क्या हो सकती है यह तो पता नहीं, लेकिन 2023 में विनेश नरेंद्र मोदी के लिए सिरदर्द जरूर बन गई थी। आपको याद हो तो पिछले साल महिला पहलवानों ने भारतीय कुश्ती संघ के तत्कालीन अध्यक्ष और भारतीय जनता पार्टी के सांसद brijbhushansharansingh पर यौन शोषण के गंभीर आरोप लगाए थे। उनकी गिरफ्तारी की मांग पर bajrangpunia, vineshphogat और साक्षी मलिक की अगुवाई में पहलवान दिल्ली के जंतर मंतर पर धरने पर बैठ गए थे। लेकिन 140 दिन तक चले इस धरने के बावजूद नरेंद्र मोदी के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी थी। उन्होंने अपने प्यारे और यौन उत्पीड़न के आरोपी ब्रजभूषण शरण को साफ बचा लिया।
इससे हताश vineshphogat ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम एक खुला खत लिख डाला था, जिसमें उन्होंने कहा था कि वो मेडल लौटा देंगी। इससे पहले पहलवान साक्षी मलिक ने खेल से संन्यास लेने की घोषणा कर दी थी। पहलवान bajrangpunia ने भी अपना पद्मश्री पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आवास के बाहर डिवाइडर पर रख दिया था, चौराहे पर। लेकिन इससे मोदी पर कोई फर्क नहीं पड़ा। स्मृति ईरानी जैसी तत्कालीन मंत्रियों ने तो vineshphogat का मजाक तक उड़ाया था।
क्योंकि जब बोलते हैं ना कि बुरे टाइम में पता लगता है कि अपना कौन है। जब हम रोड पे घसीटे जा रहे थे तो छोड़ के bjp को देश में जितनी भी पार्टियां हैं वो हमारे साथ में थी, हमारे दर्द को समझ पा रही थी, हमारे आंसुओं को समझ पा रही थी।
आपको याद होंगी वो तस्वीरें जब vineshphogat को जंतर मंतर से हटाने के लिए पुलिस उन्हें घसीट रही है। लेकिन अब वही तस्वीरें bjp के लिए मुसीबत बन गई हैं। इस मुसीबत को brijbhushansharansingh ने और बढ़ा दिया है, क्योंकि इस पर चुप रहने की बजाय वो विनेश पर हमला बोल रहे हैं, उन्हें झूठा और फरेबी बता रहे हैं। brijbhushansharansingh का एक बयान वायरल हो रहा है, इसमें वो कह रहे हैं कि जब मेरे खिलाफ आरोप लगाए गए तो मैंने तभी बोल दिया था कि यह साजिश congress की है, दीपेंद्र हुड्डा और भूपेंद्र हुड्डा की है। मैंने पहले भी कहा था, आज तो देश कह रहा है।
आरोप लगा था तब हमने बोल दिया था ये षड्यंत्र congress का है।
hariyana में अब अलग किस्म की गोलबंदी शुरू हो चुकी है और इसकी धुरी है vineshphogat. bjp उन्हें लेकर जितनी हमलावर होगी, congress का उतना ही फायदा होगा। पहलवान आंदोलन में vineshphogat के बाद सबसे बड़ा चेहरा थी साक्षी मलिक। उन्होंने भी कह दिया है कि राजनीति में उतरना विनेश का निजी फैसला है, इसका सम्मान होना चाहिए, कहीं ना कहीं हमें त्याग करना पड़ेगा। बाकी जो हमारा आंदोलन था, मैं अभी भी उस पर डट कर खड़ी हूं। रेसलिंग में जब तक बहन बेटियों का शोषण खत्म नहीं हो जाता, मेरी लड़ाई जारी रहेगी।
आरोप लगा था तब हमने बोल दिया था ये षड्यंत्र congress का है, ये षड्यंत्र दीपेंद्र हुड्डा का है, ये षड्यंत्र भूपेंद्र हुड्डा का है।
congress में शामिल होने से पहले विनेश और बजरंग दोनों ने पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की, उनके घर जाकर। इसके बाद दोनों congress मुख्यालय पहुंचे और पार्टी की सदस्यता ली। congress में शामिल होने से पहले विनेश और बजरंग दोनों ने रेलवे की नौकरी भी छोड़ दी। दोनों ओएसडी स्पोर्ट्स के पद पर तैनात थे। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने विनेश और बजरंग से मुलाकात के बाद सोशल मीडिया पर पोस्ट करके कहा, चक दे इंडिया, चक दे hariyana, हमें आप दोनों पर गर्व है। तो क्या congress का जो गर्व है वही bjp का सिरदर्द है? और अगर है तो कितना बड़ा? इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर इंडिया और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।